नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। आज का अपना ये जो सेशन है वो CET पर जितनी भी शंकाएं हैं विद्यार्थियों की उससे रिलेटेड है। अभी जैसे सत्रह विज्ञप्ति का लेटर आया था कल कर्मचारी चयन बोर्ड का, उसके बाद विद्यार्थी काफी सारे मात्रा में जो है जगह है, मैं यही शब्द प्रयोग करूंगा जगह है, क्योंकि अभी तक यदि आपको इन सब चीजों की जानकारी नहीं थी तो आप जगे हुए नहीं थे, और ये जगे हुए नहीं थे उस चीज को भी मैं यहाँ पे आप लोगों को बता सकता हूं कि हाँ ये विद्यार्थी जगे हुए नहीं था, CET की अहमियत जानी नहीं, और इसलिए अब जो है वो बड़े थोड़े से चिंतित हो रहे हैं। आज इसमें पंद्रह गुना वाला क्या मैटर है, पंद्रह गुना कैसे लेंगे, क्या फॉर्मूला किस तरीके से विज्ञप्ति के अनुसार लेंगे, कैसे लेंगे, उस पर भी चर्चा करेंगे अपन। और जिन्होंने CET नहीं दे पाए हैं वो आगामी CET के लिए कैसे अपने आप को प्रिपेयर करें और कुछ इनसे रिलेटेड यानी कि CET पे आपकी जितनी भी शंकाएं हैं उन पे अपन चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले साथियों मैं आपको बता दूं कि CET एग्जाम जो है ना, जो बिल्कुल जिनको पता नहीं है उनके लिए भी ये सेशन बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। CET जो एग्जाम है वो दो स्तर पे होता है, एक तो होता है स्नातक स्तर पे और एक होता है सीनियर सेकेंडरी लेवल पे, जिसको बोलते हैं ट्वेल्थ लेवल। ठीक है, सीनियर सेकेंडरी। अब ट्वेल्थ लेवल के अंदर कुछ विज्ञप्तियां, कुछ पद दे रखे हैं और स्नातक स्तर पे भी कुछ पद दे रखे हैं, यानी कि आपको उन पदों के लिए नौकरी लेनी है। तो अब सीधे वो वाली बात नहीं है कि आप सीधा एग्जाम फॉर्म भरो और आपको नौकरी के लिए आप एग्जाम दो और मिल जाएगी। अब एक फिल्टर लग चुका है राजस्थान की भर्तियों में कि आपको ये ये भर्तियां देनी है तो आप पहले CET के अंदर स्कोर अच्छा बनाएंगे। अच्छा, CET पास या फेल जैसा कोई सिस्टम नहीं है। CET के अंदर आपको स्कोर कार्ड जारी होता है, जैसे स्कोर कार्ड अभी मैं बताऊंगा आपको, स्कोर कार्ड जारी भी हुए हैं, तो स्कोर कार्ड जारी होता है, उसके अनुसार आपको वरीयता क्रमांक दिए जाएंगे और उन वरीयता क्रमांक के अनुसार जब जब ये ये वैकेंसी निकलेगी उसके अनुसार उनके अंदर आप फॉर्म भर पाएंगे। अब इसमें पंद्रह गुना ही लोग फॉर्म भर पाएंगे। मान लीजिए कि प्लाटून कमांडर की सौ वैकेंसी निकली, प्लाटून कमांडर कितने लेने हैं विभाग के अंदर, सौ लेने हैं, और इसके पंद्रह गुना ही भर पाएंगे फॉर्म, यानी कि CET पास किए हुए टॉप पंद्रह सौ लोग। ठीक है, पंद्रह गुना कितने हो गए, इंटू पंद्रह कर देना, तो टॉप पंद्रह सौ लोग ही फॉर्म भर पाएंगे इस वैकेंसी का। आप CET जरूर दे सकते हैं, लेकिन CET के अंदर आपको टॉप स्कोरर बनना पड़ेगा, तब जाकर आप जो है इन भर्तियों में फॉर्म भर पाओगे। अब जैसे इसमें सबसे बड़ी भर्ती है कनिष्ठ लेखाकार वाली है, जूनियर अकाउंटेंट, जो लगभग लगभग पांच हजार वैकेंसी जाने वाली है, तो पांच हजार वैकेंसी आने वाली, उनका पंद्रह गुना यानी कि पिचहत्तर हजार फॉर्म ही लेने हैं। अब जैसे कोई रीट की वैकेंसी आ गई या कांस्टेबल की डायरेक्ट आ जाती थी तो बीस बीस पच्चीस पच्चीस लाख भी फॉर्म आ जाते थे। अब वो बीस पच्चीस लाख फॉर्म डायरेक्ट नहीं आके यहाँ पे फिल्टर लग जाएगा, ये ये फिल्टर का काम करेगा। सीधी सी बात ये समझनी है, यानी कि आने वाले समय में आप लोगों को CET क्लियर करनी ही होगी यदि आप इन वैकेंसीज को चाहते हैं। यदि आप कांस्टेबल बनना चाहते हैं तो ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है। यदि आप पटवार वगैरह, ये जैसे इस सिंचाई विभाग में पटवार हैं तो ये इसके अंदर आ जाएगी। जूनियर अकाउंटेंट है तो आप डायरेक्ट नहीं दे सकते, आपको CET क्लियर करनी है। तो CET क्या है? एक फिल्टर है, एक पात्रता परीक्षा है। जैसे रीट मुख्य परीक्षा डायरेक्ट नहीं दे सकते, जिनके पास में पात्रता परीक्षा है, रीट प्री क्लियर किए वही रीट मेंस दे सकते हैं। वैसे ही यहाँ पे भी ये फिल्टर है, ये पात्रता परीक्षा है, जिसके पास में ये डिग्री है ये भी एक साल तक ही वैलिड रहती है। जिस दिन रिजल्ट जारी हुआ उस दिन से लगा के एक साल तक। अब इसके बारे में और समझते हैं, मैं आपको इस पे वापस लेके आऊंगा कि इनके अंदर ये ये भर्तियां हैं और ये मैंने बता रखा है, वैसे पहले पहले भी आपको बताया है, ठीक है। थोड़ा सा CET को अपन मतलब फ्लैशबैक में जाते हैं कि पहले पहले भी मैंने बहुत सारा विश्लेषण बताया था और बहुत सारी गिननी गई थी यहाँ पे कि ये ऐसे हैं ऐसे हैं, लेकिन कई सारे विद्यार्थी उस समय जग नहीं पाते, उनको जगजोर के जगाना पड़ता है और जगजोर के जगाने अब ऑनलाइन में आ नहीं सकते। वहां पे हमारा काम होता है यहाँ से आप लोगों को बार बार सचेत करना, कर देते हैं, जो जाग जाते हैं वो दे चुके एग्जाम और अच्छा स्कोर कर चुके, जो नहीं जागे हैं कोई बात नहीं, आगे और आपको अवसर मिलेंगे। चलिए, समान पात्रता परीक्षा स्नातक स्तर की बात करें तो वर्ष में कम से कम एक बार आयोजित की जाएगी, कम से कम एक बार तो आयोजित होगी ही होगी, यानी कि हर साल होगी। अब सरकार कोई नियम लेकर आए, आयोग कोई नियम लेकर आए तो साल में दो बार भी कर दें, जैसे सी टेट होती है दो बार, ठीक है, नेट में भी दो बार का प्रावधान है, तो हो सकता है दो बार भी कर दें, लेकिन कम से कम एक बार आयोजित होगी और उसका रिजल्ट आने के बाद में वो एक साल तक वैलिड रहती है। सेम वही ट्वेल्थ लेवल के लिए भी मान्य है, ठीक है। समान पात्रता परीक्षा का स्कोर परिणाम दिनांक से एक वर्ष के लिए मान्य है। देखो वीडियो को ध्यान से देख लेना, फिर कहीं किसी को कुछ पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके सारे जो मुख्य मुख्य पॉइंट है ना, अच्छा ये विज्ञप्ति अभी जो आपने देखी उसका ही पॉइंट संख्या दो और तीन है। जो विज्ञप्ति अभी आपने यहाँ पे ये विज्ञप्ति है इसकी, जो इसकी विज्ञप्ति ये देखो दिनांक है इक्कीस नौ दो हजार बाईस, जो CET की विज्ञप्ति थी उसी के पॉइंट के आधार पे बता रहा हूं, ताकि आप लोगों के मन में कोई शंका नहीं रहे कि ये चीजें जो ये बताई जा रही है ये ऑथेंटिक है। देखो एक वर्ष के लिए मान्य है, ठीक है। बोर्ड द्वारा उन समस्त अभ्यर्थियों के अंक जो समान पात्रता परीक्षा में उपस्थित हुए प्रकाशित किए जाएंगे। अच्छा मैं बताऊं, बोर्ड ने न सिर्फ उपस्थित हुए उनके बल्कि जो अनुपस्थित थे उनका भी स्कोर कार्ड जारी किया है, अभी मैं उसको भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये विज्ञप्ति में ये दे दिया था, समान पात्रता परीक्षा में उपस्थित होने के प्रयासों की संख्या के संबंध में कोई निर्बंधन नहीं है, यानी अटेम्प्ट फिक्स नहीं है कि आप जो है अपना स्कोर सुधारने के लिए, ऐसा नहीं है कि आपने एक बार CET दे दी तो अब आप जिंदगी में नहीं दे सकते, या जिंदगी में तीन दे सकते हो या पांच दे सकते हो। जैसे कि आईएएस एग्जाम के अंदर अटेम्प्ट होते हैं, वैसे अटेम्प्ट नहीं है, आप जब चाहो तब अपना स्कोर सुधारने के लिए आप कितनी भी बार CET दे सकते हो।
इसमें क्या है, अभ्यर्थियों के पास समान पात्रता परीक्षा में अपना स्कोर सुधारने का अवसर होगा, क्योंकि बार बार देखो देना है तो सीधी सी बात है कि राजस्व जो है वो सरकार की झोली में जाना है, लेकिन क्या है स्कोर सुधारना होगा तो अभ्यर्थी देते भी है, देना भी पड़ता है। यदि स्कोर नहीं सुधरेगा, पंद्रह गुना में आ ही नहीं रहे हो, तो फिर आप उस वैकेंसी के लिए आप फॉर्म ही नहीं भर पाओगे। तो इसलिए स्कोर भी स्कोर भी तो अच्छा होना जरूरी है। किसी अभ्यर्थी का समान पात्रता परीक्षा स्नातक स्तर में सम्मिलित पदों के लिए आने वाली परीक्षा में पूर्व का सर्वोत्तम उपलब्ध स्कोर मान्य होगा। मान लीजिए आपने पहले एग्जाम दे रखा था, उसके अंदर आपके 78% मार्क्स आए, कितने 78, और आपने स्कोर सुधारने के लिए एग्जाम दिया लेकिन 78 की जगह 72% ही आए इस बार, तो जो सर्वोत्तम होता है वो मान्य रहेगा। ऐसे का ऐसे रीट में भी था कि दोनों डिग्री के अंदर जो भी सबसे ज्यादा है वो मान्य है। तो मान लीजिए कम भी बना तो भी चिंता नहीं है, जो सबसे ज्यादा वाली डिग्री है वो मान्य है, बशर्ते कि वो वैलिडिटी पीरियड के अंदर होनी चाहिए। ठीक है, यहां तक ये चीज आपको समझ में आ गई। अब देखो, अब जो मेन झोल वाला काम है ना वो ये है। मेन झोल वाला क्या है कि अभी CET स्नातक स्तर का रिजल्ट आ चुका है और ट्वेल्थ लेवल का बहुत जल्द आने वाला है। अब स्नातक स्तर का रिजल्ट आ गया, अब अभ्यर्थी इस चीज में चिंतित हो रहे हैं कि हमें तैयारी करनी है या नहीं करनी। स्कोर कार्ड जारी किया गया है लेकिन उसमें कहीं कोई संकेत नहीं है कि आप लोग पास है या फेल है या कुछ भी, फेल तो है नहीं, स्कोर कार्ड जारी सभी का हुआ है। अब तैयारी किसे करनी है, वो पंद्रह गुना में आ रहे हैं या नहीं आ रहे, तो उसके लिए यहाँ पे आपको ये समझना होगा। ये कुछ विज्ञप्ति के अंदर ही कुछ नियम पहले से लिख रखे हैं जहां पे मैंने मार्क कर रखा है, उनको आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। देखो, CET में इतने न्यूनतम अंक जो भर्ती एजेंसी द्वारा अवधारित किए जाए प्राप्त करने में असफल, चलिए इसको छोड़िए, यहां से लेना अपन को, ठीक है। न्यूनतम अंक अवधारित करते समय भर्ती एजेंसी ये विचार करेगी कि समान पात्रता परीक्षा में उल्लिखित पद पर विज्ञापित रिक्तियों की कुल संख्या के पंद्रह गुना अभ्यर्थी, यानी कि जो विज्ञप्ति आती है उसकी जो भी विज्ञप्ति आ रही है, मान लीजिए मैंने जैसे प्लाटून कमांडर का एग्जांपल दिया आपको, जूनियर अकाउंटेंट का दे देते हैं, कोई भी विज्ञप्ति आ रही है, मान लीजिए उसके पद आ रहे हैं आपके कितने हजार पद आ रहे हैं, ठीक है। यहां पे क्या कह रहा है कि कुल संख्या के पंद्रह गुना, हजार पद, विज्ञापित पद जो है वो हजार है, हजार लोगों की वैकेंसी है, उनके पंद्रह गुना लेने हैं तो इंटू पंद्रह कर दो, यानी कि पंद्रह हजार लोग ही इसका फॉर्म भर पाएंगे। किसका? इस विज्ञप्ति का, CET का नहीं, CET पास किए हुए टॉप पंद्रह हजार वो ही इसके लिए पद भर पाएंगे। अब इसके लिए तो सरकार खुद जो है असमंजस में, विभाग खुद असमंजस में, उसने कार्मिक विभाग से सलाह भी मांगी है कि अब इनको कैसे जारी करें, कैसे क्या करें। तो या तो देखो एसएसओ आईडी में वरीयता क्रमांक आ जाएंगे सीधे के सीधे कि आपके ये है, फिर जब विज्ञप्ति आएगी उसमें वरीयता क्रमांक लिखे होंगे, या फिर एक न्यूनतम अंक वाली कट ऑफ दी, दी गई होगी कि इसके ऊपर ऊपर वाले जितने भी है वो सारे इसमें फॉर्म भर सकते हैं, इसके नीचे वाले वो नहीं भर सकते।
सीधे सी जब भी विज्ञप्ति आएगी ये चीज मेंशन उसके अंदर होगी। या तो हो सकता है कि सीधे सीधे रोल नंबर ही आ जाए कि ये इतने इतने रोल नंबर जो है वो ऊपर है। अब पंद्रह हजार और पिचहत्तर हजार इतने रोल नंबर निकाल नहीं सकते। मान लीजिए जूनियर अकाउंटेंट की आ जाएगी आपके पांच हजार वैकेंसी, तो पांच हजार में पिचहत्तर हजार फॉर्म भरेंगे, पिचहत्तर हजार बैठेंगे, पिचहत्तर हजार के रोल नंबर प्रकाशित नहीं करेंगे, ये इतनी लंबी लिस्ट नहीं निकालते, तो वहां पे जो है वरीयता क्रमांक दे दिया जाएगा कि इस वरीयता क्रमांक से लगाकर इस वरीयता क्रमांक वाले इसके अंदर एलिजिबल है, ठीक है, आप फॉर्म भर सकते हो। या तो ये करेंगे या फिर स्कोर जो होगा वो बता दिया जाएगा कि ये न्यूनतम स्कोर वाले आप अप्लाई कर सकते हो। अब जब स्कोर बता दिया या वरीयता क्रमांक बता दिया, उसके बाद में वो भरने हैं। अब इसमें भी एक देखो ये चीज और ध्यान में रखना, ये चीज तो हो गई कि पंद्रह गुना, आप डायरेक्ट डायरेक्ट पंद्रह गुना ले लिए, और मान लीजिए कोई कैटेगरी एससी का है या कोई कैटेगरी एसटी का है और उसके पंद्रह गुना उसमें शामिल हुए नहीं कि पंद्रह हजार जैसे ये लिए हैं, इनमें पंद्रह हजार में से फिर जैसे एससी कैटेगरी के जो अभ्यर्थी थे उनके पद मान लीजिए कि सौ पद थे, ठीक है, उनके सौ पद थे, यानी कि उसमें कैंडिडेट कितने होने चाहिए, पंद्रह सौ होने चाहिए। अब पंद्रह सौ है ही नहीं उसमें, तो उसमें जो है शिथिलता देने का प्रावधान इसमें नियम में ऑलरेडी लिखा हुआ है कि पंद्रह गुना तो उसमें भी लेंगे। अब वो भले ही इन पंद्रह हजार से ऊपर चली जाए संख्या, तो वो मायने वहां पे नहीं रखती। अब इसी चीज को यहां मेंशन कर रखा है, देखो, यदि भर्ती एजेंसी की यह राय हो कि समान पात्रता परीक्षा में उल्लिखित पद पर भर्ती के लिए संचालित लिखित परीक्षा या साक्षात्कार या दोनों में उपस्थित होने के साधारण मानक के आधार पर आरक्षित प्रवर्ग वाले, आरक्षित वाले, ठीक है, आरक्षण जिनको है, अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या उपलब्ध नहीं है, तो भर्ती एजेंसी द्वारा ऐसे आरक्षित प्रवर्ग वाले अभ्यर्थियों को प्रवेश देने के लिए शिथिलता दी जाएगी। आई बात समझ में? यही चीज मैंने समझाई है। पहली चीज तो यह है कि जितनी विज्ञप्ति आ रही है उनके पंद्रह गुना को लिया जाएगा। अब कैसे लिया जाएगा उस पर तो देखो खुद विभाग सोच रहा है और कार्मिक विभाग से विभाग से जो है सलाह मांगी है। लेकिन जहां तक मेरा अनुमान है वो ये है कि वरीयता क्रमांक बता दिए जाएंगे कि इतने से इतने वाले आएंगे, या फिर स्कोर बता दिया जाएगा कि इतने वाला आएगा, ठीक है ना, यही आपके होना है। अब ये भी बता दिया है कि इसमें फिर आरक्षण वाले जो है वो भी बता दिया कि उस वर्ग के अंदर वो नहीं है तो उस वर्ग के भी पंद्रह गुना को शामिल किया जाएगा। ये है आपके पंद्रह गुना वाला गणित। अब देख लीजिए कि ये CET एग्जाम जो है वो कितना बड़ा रोल अदा करेगा और ये कितना बड़ा फिल्टर लगा दिया है विभाग ने, सरकार ने। ये फिल्टर है सीधा का सीधा। अब दस लाख फॉर्म इन हर भर्ती के दस दस लाख मान लीजिए कि हर भर्ती के नहीं आने हैं। अब भाई कई बार विद्यार्थी कहते हैं कि सर CET हर साल होगी तो ये तो सीधा सीधा देखो राजस्व भरने का काम है। लेकिन एक दूसरा दूसरी बात यह भी है कि इतनी वैकेंसियां जैसे ये निकाल रहे हैं, ठीक है, ये इतनी वैकेंसियां हैं, इसमें सभी में सारे के सारे कैंडिडेट फॉर्म भरते हैं। यहाँ पे अब इनका एक फॉर्म भरना है और उसके बाद में जितने पद है उसके पंद्रह गुना को भरना है। तो सारे के सारों से तो फिर पैसे नहीं ले रहे, दोनों तरफ से सोचना चाहिए कभी भी कोई भी पक्ष। मान लीजिए आपको कोई सजेस्ट करे कि GGD वाले सर जो है गौरव सिंह घाणेराव सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, अब आप आंख बंद करके न तो उस पर विश्वास करेंगे और न जो है विश्वास नहीं भी करेंगे। आप अपने लेवल पे दो चार क्लासेस देखेंगे, दो चार वीडियो देखेंगे, आप जांचेंगे परखेंगे, उसके बाद में आपको विश्वास होगा। हमेशा किसी भी चीज के प्रति अपनी धारणा बनाने से पहले दोनों पक्षों को देखना चाहिए। जब तक आप दोनों पहलू नहीं देखते आप निष्कर्ष तक नहीं पहुंच सकते हो। इसलिए ये दो दूसरा पक्ष भी मैंने रखा है। अब मैं कोई इसकी सरकार की वकालत नहीं कर रहा हूं या मैं कोई स्टूडेंट्स की पैरवी नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैंने दोनों पक्ष आप लोगों के ध्यान में लाए हैं, क्योंकि आप भी एक शिक्षित युवा वर्ग हैं तो आप लोगों को भी इस तरीके से सोचना चाहिए। चलिए अब अपन थे यहां, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। समान पात्रता परीक्षा के लिए संभावित पदों की संख्या, जब ये वैकेंसी आई थी ना स्नातक स्तर वाली, उसी के अंदर ये संभावित पद भी दे रखे थे। जैसे इसके 43 दे दिए, अब 43 दिए यानी इंटू 15 करके इतने एलिजिबल होंगे और इतने ही इसका फॉर्म भरेंगे। CET का सबने भरा है लेकिन इतने ही भरेंगे। अब वो कौन कौन से होंगे वो उनकी एसएसओ आईडी में उन्हें पता चलेगा, या फिर इसके लिए अलग से सरकार निर्देश देगी, जारी करेगी या विज्ञप्ति जारी करेगी। जैसे इसके इतने थे, ये 1923 बता रहे हैं, लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है वो लगभग लगभग 5000 प्लस वैकेंसी और बहुत शानदार वैकेंसी ये आने वाली है। अब इसमें कौन एलिजिबल होंगे 5000 में? जिन्होंने ये CET दी है। जिन्होंने नहीं दी वो भूल जाइए, आप इसमें फॉर्म इस बार नहीं भर पाएंगे। जिन्होंने दी है वो भर पाएंगे, लेकिन उसमें भी वो टॉप स्कोरर होंगे, यानी 5000 है तो टॉप स्कोरर नहीं पिचहत्तर हजार टॉप स्कोरर, पिचहत्तर हजार के अलावा जितने हैं वो नहीं दे पाएंगे, पिचहत्तर हजार में जो आ रहे हैं वो दे पाएंगे, ये रहेगी। अच्छा, नेक्स्ट CET के ऊपर भी बात करेंगे, जिन्होंने नहीं दी उनके लिए क्या है वो भी अपन बात करेंगे। ये पहले दे रखी थी लेकिन इसमें घटाव या बढ़ोतरी की जा सकती है। देखो इसमें दे रखा है विभागवार सेवावार रिक्त पदों की संख्या में मुख्य परीक्षा के समय कमी या बढ़ोतरी की जा सकती है। तो बढ़ोतरी ही होती है, कमी तो वैसे बहुत कम करते हैं, कोई का कर दे कदाच तो ध्यान को नहीं, बाकी बहुत कम करिया करे। राजस्थान अधीन, चलिए ये भाषा लिखी हुई है इसमें, ये चलिए संशोधन मसौदा, ये चीज है ये दे रखी थी, लेकिन इसमें अब ये इसलिए अपन अनुमान लगा सकते हैं कि इंटू पंद्रह गुना करके फिर ये वाले इसमें आ जाएंगे, ठीक है। चलिए यही चीज मैं आपको दूसरे लेटर से भी समझाना चाहूंगा। ये लेटर है राजस्थान सरकार, देखो कार्मिक विभाग का, ठीक है। अब वो तो था कर्मचारी विभाग का, ये कार्मिक विभाग का है जो तेईस पांच दो हजार बाईस का लेटर है। और इसी का आगे का जो भाग बता रहा हूं मैं, जो हाईलाइट किया हुआ है वो वो चीजें आपको विशेष रूप से ध्यान में रखनी है यदि आप CET देना ही है तो। और देना इसलिए भी जरूरी हो जाता है कि इन वैकेंसीज के अंदर यदि आप फिर अपने आप को देखते हो कि ये नौकरियां हमारे लिए हैं, हमें इनका जो है एग्जाम देना है, इनको लेना है, तब आपको CET देनी हो जाती है। अब देखो सीधी सीधी चीजें हाईलाइट की हुई उन पे ध्यान देना है।
समान पात्रता परीक्षा वर्ष में कम से कम एक बार होगी। CET का स्कोर परिणाम परीक्षा की तारीख से एक वर्ष के लिए मान्य होगा। बोर्ड उन समस्त अभ्यर्थियों के अंक जो समान पात्रता में उपस्थित हुए प्रकाशित करेगा। अब प्रकाशित करने का मतलब है एसएसओ आईडी में शो हो गए हैं, ठीक है। प्रकाशित करने का मतलब यह नहीं है कि अखबार की तरह या कागज पे छाप के ही निकालेगा, आजकल ऑनलाइन वाला भी प्रकाशित ही माना जाता है, ठीक है। प्रयासों की संख्या कोई नहीं है, प्रयासों की संख्या के संबंध में कोई निर्बंधन नहीं होगा, यानी अटेम्प्ट पे कोई ऐसा नहीं है कि आप चार पांच ही दे सकते हो, बहुत सारे अटेम्प्ट दे सकते हो, ठीक है। परीक्षा से पूर्व का सर्वोत्तम स्कोर उपलब्ध, उपलब्ध स्कोर मान्य होगा, यानी परीक्षा से पहले जो आपका बेस्ट स्कोर है और उस वैलिडिटी पीरियड में आ रहा है वो वैलिड रहेगा, ठीक है। इसके अलावा फिर आते हैं यहां कि उल्लिखित पदों पर चयन के लिए संचालित लिखित परीक्षा या साक्षात्कार दोनों में उपस्थित होने का पात्र नहीं, चलिए ये छोड़िए। वह CET में न्यूनतम अंक जो भर्ती एजेंसी द्वारा अवधारित किए जाए प्राप्त करने में असफल रहता है। न्यूनतम अंक अवधारित करते समय भर्ती एजेंसी विचार करेगी कि अनुसूची एक और दो, एक और दो में एक स्नातक स्तर वाली है, एक सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी लेवल वाली है, ठीक है। उल्लिखित पद पर विज्ञापित रिक्तियों की कुल संख्या के पंद्रह गुना अभ्यर्थी, ये कार्मिक विभाग ने भी यहाँ पे दे रखा है कि जितने पद निकलने हैं उनके पंद्रह गुना अभ्यर्थी इस प्रकार विज्ञापित रिक्तियों के लिए आवेदन करने के पात्र होंगे, किंतु उक्त श्रृंखला में उन समस्त अभ्यर्थी को जो वही अंक अर्जित करते हैं जो भर्ती एजेंसी द्वारा निम्नतर श्रृंखला के लिए नियत किए जाए। यहां पे इस चीज को समझना, या यह है कि न्यूनतम एक कट ऑफ दे दी कि फलाना जो है नब्बे नंबर वाला जो है एलिजिबल है। अब मान लीजिए किसी के नब्बे नंबर से ऊपर वाला एलिजिबल है ऐसे कह दिया, किसी के फिक्स नब्बे ही है तो वो भी फिर यही लैंग्वेज यहां दे रखा है, ठीक है। अनुसूची निम्नतम संख्या के लिए नियत किया जाए। अनुसूची एक यथास्थिति अनुसूची दो में उल्लेखित पदों पर चयन के लिए संचालित लिखित परीक्षा साक्षरता दोनों में प्रवेश दिया जाएगा। कि नब्बे नंबर कट ऑफ फिक्स की थी जैसे और उसके नब्बे ही आ रहे हैं तो वो भी एलिजिबल है। इसमें जितने भी कैंडिडेट होंगे वो एलिजिबल होगा, जिसके 89 आ रहे हैं वो नहीं होगा। ये एक उदाहरण दिया है, ऐसा नहीं है कि मेरे कहने से कोई नब्बे जाएगी, ठीक है। चलिए, भर्ती एजेंसी द्वारा ऐसे आरक्षित प्रवर्ग, ये वही चीज है जो मैंने अभी आरक्षण वाला आपको बताया कि वो यदि कैंडिडेट उपलब्ध नहीं है तब उन्हें भी जो है इस प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा कि भाई स्पेशल कैटेगरी जिन्हें आरक्षण दिया गया था उनके पंद्रह गुना सभी को लेंगे, ठीक है, चाहे उनके फिर अंक कम है पंद्रह गुना तो लेंगे, उसके बाद में फिर वापस फाइट होगा, ठीक है। ये है सीनियर सेकेंडरी लेवल की जो पद जिनके लिए आपको CET देना जरूरी है। ग्रेजुएशन लेवल वाली अलग है, वो जहां पद दे रखे थे उनके लिए। ये है senior secondary and twelfth level. इसमें सबसे बड़ी भर्ती ये देखो कांस्टेबल, राजस्थान पुलिस अधीनस्थ सेवा कांस्टेबल की। अब कांस्टेबल की जितनी विज्ञप्ति आएगी उसके पंद्रह गुना इसमें पास हो जाएंगे, वो ही दे सकते हैं। अच्छा, आप लोगों की जानकारी के लिए एक चीज और बता दूं, बहुत जल्द आप लोगों के इसी GGD के प्लेटफॉर्म से CET के लिए मैं पूरी टीम अरेंज करके मैं खुद भी जीके आप लोगों को पढ़ाऊंगा। एक फ्रेश बैच अपन जारी करेंगे और वो बैच भी आप लोगों को पता है पूरी तरीके से होगा कैसा, फ्री बैच होगा, ठीक है, पूरी तरीके से फ्री बैच होगा और एक टीम अरेंज करके, जैसे कि आप अलग अलग सब्जेक्ट के लिए अलग अलग विषय विशेषज्ञ चाहिए होते हैं, एक टीम अरेंज करके आप लोगों से फीस नहीं ली जाएगी, आप लोगों को जो है यहाँ से एक सेवा के रूप में दिया जाएगा ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी जो भारी भरकम फीस लेने में देने में जो है असमर्थ होते हैं वो भी एक बेहतर तैयारी के साथ में अपने आप को CET में अच्छा स्कोर कर सकें। उनके लिए लगभग लगभग समर वैकेशन के अंदर ही अपन इस बैच को विधिवत रूप से शुरू कर देंगे और ये बैच लगभग चलेगा छह माह तक। छह माह छह माह आपके ये बैच चलना है और छह माह के अंदर है ना आपके CET का, क्योंकि बहुत बड़ा सिलेबस है, तो उस CET के सिलेबस को एक अच्छे व्यवस्थित लेवल से लगाकर अपन उसको पूरा करेंगे। अच्छा, बैच का मतलब ये भी नहीं होगा कि मैं सिर्फ वस्तुनिष्ठ क्लासें आप लोगों को यहाँ से पढ़ा रहा हूं, मैं ज्यादातर क्लासेस थ्योरी लेता हूं। थ्योरी इसलिए लेते हैं कि बच्चों के पास में नोट्स मेकिंग होने चाहिए पैटर्न, और उनके पास में व्यवस्थित नोट्स होने चाहिए तो ये वो पढ़ सकें। तो इस सूचना को अपने सभी विद्यार्थियों तक पहुंचाने का काम आप लोगों का है। बहुत जल्द आपको सूचना दे दी जाएगी कि अब ये बैच व्यवस्थित रूप से शुरू हो रहा है। तो आप लोगों को कम से कम CET पास करने के लिए कहीं पे पैसे बिगाड़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अच्छा, फिर भी यदि किसी को लगता है कि हमें कोचिंग करनी चाहिए या कहीं से जो है हमें कोर्स खरीदना ही पड़ेगा, तो मेरी तरफ से कोई मना नहीं है। मैं मेरे जो प्रयास कर रहा हूं, मैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से जो करूंगा वो जरूर यहां पे आप लोगों को बता रहा हूं। तो बहुत जल्द अपने फ्री बैच की यहां पे आपको बता दिया जाएगा कि ये फ्री बैच आपके शुरू हो रहा है और लगभग छह साढ़े छह महीने चलेगा। तो 2024 के अंदर लगभग फरवरी मार्च के अंदर CET एग्जाम होगा, उससे पहले अपन कोशिश करेंगे कि ये पूरा हो जाए। अच्छा, नियमित बैच चलेगा, यानी नियमित क्लासेस आप लोगों को मिलेगी। सारे सब्जेक्ट की क्लासेस देने का अपने वही रहे कि हिंदी, इंग्लिश, साइंस वगैरह सब की क्लासेस आपको दी जाएगी। बस आप लोग जितने नियमित होंगे, मान लीजिए कि CET तो आप बहुत अच्छी तरीके से बहुत अच्छा स्कोर कर जाएंगे, बस आप लोगों की जो है सक्रियता वो भी चाहिएगी। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ये सूचना आप लोगों को दे दी है। अच्छा, यदि किसी को लगे कि इसमें सर का लाभ है हमारा लाभ नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप कहीं से भी पेड कोर्स खरीद के पढ़ सकते हैं। बस पढ़ लेना और निकाल देना, अच्छे से स्कोर कर लेना और अपने माँ बाप के सपनों को साकार कर लेना। मैं मेरे प्रयास मेरे लेवल पे करता हूं इसलिए बता देता हूं, बाकी ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं कह रहा हूं तो मेरे यहीं से पढ़ेंगे। आप कहीं से भी, जहां से आपकी इच्छा होती है, जहां से समझ में बैठता है ना कि समझ में आ रहा है, वहां से आप पढ़ पढ़ सकते हो। बस ये है कि मैं ये प्रयास जरूर करूंगा कि मुझसे जुड़े हुए जो विद्यार्थी है वो बेहतर बेहतर से बेहतर स्कोर करें CET के अंदर, ताकि वो कहीं अटके नहीं। ठीक है, चलिए ये वैकेंसियां रहेगी, आप लोग देख लेना अपने सीनियर सेकेंडरी लेवल के अंदर कि वनपाल, छात्रावास अधीक्षक है, लिपिक है, लिपिक की एलडीसी वगैरह की वैकेंसीज भी है। अच्छा, ये विभाग भी दे रखे हैं, इनको भी नजर ध्यान में रखना, इन विभागों के ये पद, क्योंकि एलडीसी कई विभागों में होते हैं, इन विभागों के ये पद है वो इसके अंदर है, जिसमें से सबसे बड़ी भर्ती कांस्टेबल भर्ती परीक्षा है। हो सकता है आने वाले समय में कुछ और भर्तियों को CET के दायरे में लाया जाए या कुछ भर्तियों को CET के दायरे से निकाल दिया जाए, इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। भाई फिल्टर लगा है तो फिल्टर के अंदर काफी सारी वैकेंसीज आएगी। आने वाले समय में हर परीक्षा के लिए एक पात्रता परीक्षा आप लोगों को देखने को मिल सकती है, जहां तक ये जिस तरीके से चल रहा है उससे पता चल रहा है। अब बात करें कि स्नातक लेवल का जो रिजल्ट आया अभी, ठीक है ना, स्नातक लेवल का जो रिजल्ट आया अभी, मैंने कहा ना कि काफी सारे विद्यार्थी उदासीन थे, जिन्हें पता ही नहीं था कि CET का एग्जाम हो रहा है, हमें देना है, ये एक पात्रता परीक्षा है, ये पात्रता हमारे पास होनी चाहिए। इसका पता कैसे चलता है कि देखो स्नातक स्तर की जो परीक्षा थी उसमें ग्यारह लाख सत्ताईस हजार फॉर्म आए और इनमें से आठ लाख तीस हजार अभ्यर्थी ही परीक्षा में उपस्थित रहे। तो मुझे ये बताइए, क्या आठ लाख विद्यार्थी ही स्नातक है राजस्थान के अंदर जो आ, किसी न किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं? नहीं, बहुत ज्यादा है। यदि कौन अपने ये कांस्टेबल की और इनकी जूनियर अकाउंटेंट की और जब फॉर्म भरे जाते हैं तो 10-10 15-15 लाख तो फॉर्म इनके ही आ जाते हैं। यदि कांस्टेबल के भरे जाएं तो कांस्टेबल के 20-25 लाख फॉर्म आ जाते हैं। रीट के अंदर ही 17 लाख फॉर्म आ गए थे। तो ये है सभी और देना भी चाहते हैं। काफी सारे विद्यार्थी मुझे कल पता चला कमेंट करके बता रहे सर हम चूक गए, देना भी चाहते हैं लेकिन उदासीन थे। उन्हें सही तरीके से या तो CET समझ में ही नहीं बैठा था या फिर समझ में बैठा था तो किसी न किसी परिस्थितिवश दे नहीं पाए। तो अब जो गलती हुई है उसे सुधार देना। हर साल एग्जाम होता है तो आने वाले CET को चूकना नहीं है और आप लोगों को यहां से अपने बेहतर तरीके से आप लोगों को एक बहुत शानदार तैयारी के साथ में और बेहतर मार्गदर्शन के साथ में आप लोगों की सहायता की जाएगी। जो बताई दिया है मैंने, एक बढ़िया फ्री बैच आप लोगों के लिए जल्दी समर वेकेशन के अंदर ही लॉन्च कर देंगे। अब इसमें से देखो ये अनुपस्थित रहे हैं, ठीक है। अब देखो ये क्या है, दिनांक 28/4/2023 को ये रिजल्ट आया था। इसमें क्या उपस्थित और अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों का परीक्षा स्कोर कार्ड जारी किया गया है, यानी कि अनुपस्थित जो है उनका भी स्कोर कार्ड जारी किया है और उपस्थित है उनका भी। अब उन्होंने कितना स्कोर बनाया बनाया है वो उसके अंदर आ गया है। अब वो एलिज वो पंद्रह गुना में उसमें शामिल होंगे या नहीं, ये उनको वरीयता क्रमांक या तो अलॉट किए जाएंगे या फिर एक कट ऑफ बताई जाएगी, वो जो है अब भविष्य के गर्भ के अंदर है, ठीक है ना। ये भी उसी के अंदर है कि आपको एसएसओ आईडी पर यह परीक्षा परिणाम देखना है, इसके अंदर ध्यान देने लायक चीज यही है। अब बात करें आगे तो ये इस तरीके की मार्कशीट यानी कि स्कोर कार्ड जारी किया गया है विभाग द्वारा, जो आपको आपकी एसएसओ आईडी पर ही देखने को मिलती है। मैंने यहाँ पे कुछ डिटेल छुपा रखी है, एक नाम कैंडिडेट का वगैरह, ये पर्सनल रीजन के कारण ये एक फॉर्मेट बताया जिनको पता नहीं है कि स्कोर कार्ड कैसे आएगा, वो ऐसे स्कोर कार्ड आएगा। यहाँ से मार्क्स ऑब्टेन लिखा हुआ है 184 पॉइंट ये, और मार्क्स आफ्टर नॉर्मलाइजेशन कि नॉर्मलाइजेशन के बाद कितने हैं 190 है। देखो पहले तो एक सौ चौरासी थे और नॉर्मलाइजेशन के बाद में 190 हो रहे हैं। तो इस तरीके से ये स्कोर कार्ड जारी किया जाता है। अच्छा, ये जो कटिंग है ये उस अखबार की कटिंग है जिसमें ये बताया गया कि CET के 15 गुना अभ्यर्थी कैसे लेने हैं। इसमें विभाग खुद भी कंफ्यूज हो चुका है और विभाग ने कार्मिक विभाग से सलाह मांगी है। इसका कंक्लूजन ये है, इसका सार ये है, ठीक है। इसी चीज में जो है ये जिन जिन जिनके वक्तव्य दे रखे हैं, उन्हीं को मैंने बड़ा किया है। एक तो हरिप्रसाद जी शर्मा चेयरमैन अधीनस्थ बोर्ड का है और एक उपेन यादव जी का है जो प्रदेशाध्यक्ष है बेरोजगार एकीकृत महासंघ के, ठीक है। तो उनके वक्तव्य यहाँ पे दे रखे हैं। इन्होंने क्या कहा है कि हमने कार्मिक विभाग से सुझाव मांगा है, पंद्रह गुना अभ्यर्थियों का चयन के लिए कौन सा फॉर्मूला अपनाए, इसके लिए राय ले रहे हैं। यानी कि एक समिति बैठेगी और उसके राय के अनुसार काम किया जाएगा ताकि किसी का अहित नहीं हो, ठीक है ना। इसके लिए CET के संबंध में स्थिति स्पष्ट की जाए ताकि बोर्ड भर्ती परीक्षा की शुरुआत कर सके। लाखों बेरोजगार इसका इंतजार कर रहे हैं, ये मांग की है उपेन यादव ने। उसी उसी का जवाब हरिप्रसाद जी शर्मा ने ये दिया है। यानी कि अब कार्मिक विभाग से ये मांगा है और आने वाले समय के अंदर अब कल परसों के अंदर ही सुनने में आ रहा है कि ट्वेल्थ लेवल का भी जो है वो रिजल्ट आने वाला है और बहुत जल्द, जैसे सत्रह वैकेंसीज का तो अधीनस्थ बोर्ड कैलेंडर जारी कर चुका है, बहुत जल्द बहुत ये ट्वेल्थ लेवल के अंदर जो है ना, जैसे उसके अंदर पुलिस विभाग की भर्ती नहीं थी कांस्टेबल की, तो वो भी बहुत जल्द जारी होने की उम्मीद है। साथ ही शिक्षा विभाग से संबंधित भर्तियां भी कभी भी ऐसे ही धूम मचाती हुई जारी हो जाएगी। तो अब यदि अभी तक भी आप जड़त्व आपके अंदर है, उदासीनता है, तो इस उदासीनता को तोड़ देना और अभी से सक्रिय हो जाना, क्योंकि ये चुनावी साल है, वैकेंसियां बहुत स्पीड से पूरी होगी और जब ये पूरी होगी और आप फिर इस गति के साथ में अपने आप को संभाल नहीं पाओगे, इसलिए अभी से आप लोगों को गति बनाकर चलना है। यदि अभी भी सोए हुए हो तो जाग जाओ, बार बार आपको कोई झकझोर के जगाने वाला आने वाला नहीं है। बाकी आप लोगों के लिए अभ्यास सीरीज है सारी की सारी GGD ऐप पर बेहतरीन टॉपिक वाइज अभ्यास सीरीज चालू है, CET की भी चालू है, उसको भी ज्वाइन करके अभ्यास कर सकते हैं। और इसके अलावा क्लासेस आपकी सारी ही यूट्यूब चैनल पे, क्लास के लिए आपको कोई ऐप डाउनलोड करने का जरूरत नहीं, क्लासेस किसी भी GGD नाम के ऐप पर नहीं दी जाती है, हम क्लासेस सारी ही यूट्यूब पर देते हैं और सारी ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। और बहुत जल्द CET का भी एक निःशुल्क बैच आप लोगों को दे दिया जाएगा बेहतरीन फैकल्टीज के साथ में। तो आप अपनी तैयारी को ऐसे ही जारी रख सकते हैं और इस सूचना को सभी विद्यार्थियों तक पहुंचाने का काम आप सभी विद्यार्थियों का है। चलिए साथियों, उम्मीद कर रहा हूं कि आपकी हर एक शंका का जवाब एक बेहतर तरीके से आपको मिला होगा। आप लोग अपना प्रेम स्नेह सहयोग इसी तरह बनाए रखें। अपन मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में, अगली क्लास में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।